अर्चनी वंदनी संत समाज नियमानुसार कुछ देर निवेदन करने का प्रयास करूंगा। सदगुरु KABIR की एक साखी है, करो बहिया बल आपनी छाण बिरानी आस, जाके आंगन नदिया बहे सोकस मरे प्यास। सदगुरु KABIR बहुत ही सरल ढंग से लोगों को इशारा करते हैं, उन लोगों को जो अपने आप में कमज़ोर महसूस करते हैं, जो लोग कहते हैं कि जो कुछ होगा भगवान के कृपा से होगा, जहि विधि राखे राम तहि विधि रहियो राम। जो लोग कहते हैं कि दुनिया में खुदा है, गाड है, वो जैसे करते हैं वैसा होता है, हम तो तुच्छ हैं, कमज़ोर हैं, क्या कर सकते हैं, भगवान की कृपा, गुरु की कृपा, इस प्रकार के लोग बोलते हैं। गुरु KABIR कहते हैं, जब तक अपनी कृपा अपने आप पर नहीं होगी तो कोई ना भगवान ना कोई गुरु, कोई हमको आगे नहीं बढ़ा सकते हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरत है अपने आप की कृपा होना। हम दूसरे पर तो कृपा करते हैं, लेकिन अपने साथ अपने ऊपर कृपा नहीं कर पाते हैं। गुरु KABIR कहते हैं, कर बहिया बल आपने, ऐ लोगों अपने बाहों बल पर भरोसा रखो। अध्यात्म क्षेत्र में भी और भौतिक क्षेत्र में भी। भौतिक क्षेत्र में जो लोग कहते हैं कि काम नहीं मिल रहा है, व्यापार नहीं है, बिजनेस नहीं है, बेरोजगार बैठे हैं, उन लोगों को पुकारते हुए कहते हैं, ऐ लोगों अपने बाहों बल पर भरोसा रखो। और जो अध्यात्म क्षेत्र में लगे रहते हैं, राम राम जपते रहते हैं, तोता रटते रहते हैं, उन लोगों को भी कहते हैं अपने आप पर विश्वास रखो, भरोसा रखो। गुरु और KABIR आगे कहते हैं, छाण बिरानी आस, ऐ लोगों दूसरों का आशा भरोसा छोड़ दो। अध्यात्म क्षेत्र में दूसरे के आशा भरोसा, मैंने पहले ही कहा, भगवान, खुदा, गाड, अल्लाह, परमात्मा, इन सब पर आशा भरोसा रखने वाले, उनके लिए इशारा है। कहते हैं उन सब पर इशारा मत रखो, उनके भरोसे हाथ में हाथ धरे बैठे रह जाओगे, जीवन में उन्नति नहीं कर पाओगे। उन्नति करने में हमारे अवरोधक होते हैं मन की अस्थिरता, पहली बात।
मन की अस्थिरता। दूसरी बात, आज के काम कल पर टालने वाले। तीसरी बात, समय की गति को न समझने पर हमारा मन स्थिर नहीं रहता है, हम सफल नहीं हो पाते हैं। उसका कारण है हम स्थिर नहीं हो पाते हैं। कभी कुछ सोचते हैं, कभी कुछ सोचते हैं। अभी कुछ देर पहले हम अलग सोच रहे थे, एक घंटे बाद हम दूसरे काम सोचते हैं, उसके बाद कुछ और अलग सोचते हैं। स्थिरता, कोई आदमी व्यापार में भी सफल तब होता है स्थिर ढंग से धीरे धीरे लगे रहते हैं तब। उतावलेबाजी में आदमी सफल नहीं होते हैं। स्थिरता इसलिए बहुत जरूरी है। और आज के काम को कल पर ना टालना। गुरु और KABIR भी कहते हैं, कल करे सो आज कर। कल के बातों को हम कल पर ना छोड़ें। गुरु और KABIR कहते हैं आज कर लो। जो व्यक्ति के मन में विचार आता है कुछ काम करने का, वह काम कल के लिए है, लेकिन वह सोचता है आज कर लूं तो मेरा कल का काम में कुछ हेल्प हो जाएगा। वह सफल व्यक्ति की पहचान है। उन लोगों की पहचान है जो अपने बाहुबल पर भरोसा रखते हैं, कल के काम को आज करते हैं। समय की गति को न समझना। और समय वही जी बात है, हम समय को जो चक्र चल रहा है उसको नहीं समझते हैं। हमारा एक मिनट यदि बीत गया उसको हम पुनः लौटा करके नहीं ला सकते हैं। हम जो बीत गया सो मुर्दा खत्म। हम अपना यदि 10 मिनट हमने समय बिताया तो 10 मिनट हमारा चला गया, फिर से वो लौट करके वो समय नहीं आ सकता है। गुरु और KABIR कहते हैं, छाड़ बिरानी आस, दूसरों के आशा भरोसा छोड़ दो। जाके आंगन नदिया बहे, सोकस मरे पियास। जिसके आंगन में नदी बह रहा हो वो प्यासा मरे, बड़ी अजीब सी बात है। पानी में मीन प्यासी, मोहि सुनी सुनी आवत हासी। आत्म ज्ञान बिना नर भटके, कोई मथुरा कोई काशी। पानी में रह करके मछली प्यासी हो, मुझे सुन करके हंसी आती है। ठीक आदमी ही वैसे भटक रहा है। आत्मज्ञान के बिना आदमी तीर्थ यात्रा में भटक रहा है, भगवान भगवती के सामने नाक गिड़गिड़ा रहा है आत्मज्ञान के बिना। कहने का मतलब गुरु और KABIR का है कि योग्य लोग भी आदमी अपने आप को कमजोर समझते हैं और भगवान के भरोसे बैठे रहते हैं।
उनको कहते हैं जाके अंगन नदिया वह तुम्हारे हाथ पैर नाक कान सब ठीक है, गुरु और KABIR का संकेत है। हम लोग कितने बड़े सौभाग्यशाली हैं जो कि हम देख सकते हैं, बोल सकते हैं, खा सकते हैं, चल सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि हमारा मन अच्छा है। हम मन में जो सोचना चाहे हम सोच सकते हैं। एक आदमी है, रोड पर चल रहा है, हमसे तगड़े दिख रहे हैं, एकदम धाकड़ हैं, देख सकते हैं, बोल सकते हैं, खा सकते हैं, चल सकते हैं, लेकिन अच्छे नहीं सोच सकते। उनका मस्तिष्क विकसित नहीं हो पाया, उसका उनका मस्तिष्क बिगड़ गया है। वो सौभाग्यशाली कहाँ है? एक आदमी दिन भर काम करते हैं तब दो वक्त की रोटी मिलती है, और कहाँ सोते हैं? रोड के किनारे सो जाते हैं। हम लोगों को कौन सा उतना काम करना पड़ता है? कैसे उसको सौभाग्यशाली कहा जाए? हमारे आंख भी ठीक है। एक आदमी अच्छा सोच सकता है। एक अंधा आदमी सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। सॉफ्टवेयर इंजीनियर इंजीनियर मतलब होता है कंप्यूटर पूरा ऑपरेटिंग करना उनके हाथ में है। एक अंधा आदमी सॉफ्टवेयर इंजीनियर पर भी अपने आप को कभी कभी वो कोसते होंगे, काश मेरे आंख होते तो और कुछ कर लेता। आंख नहीं होती हुए भी वो हाई लेवल पर है और लोगों के सामने पॉपुलर है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बना हुआ है। हमारे तो आंख भी है। एक व्यक्ति है, अच्छा सोचता है, अच्छा विचारक भी है, अच्छा लेखक भी है, अच्छा बोलता है, लोगों के साथ में अच्छा व्यवहार करते हैं, लेकिन दुर्भाग्यवश वो बेचारा लंगड़ा है। वो कभी-कभी अपने आप को कोसते होंगे, काश मेरा पैर होता तो क्या करता मैं। एक आदमी के पास सब कुछ है, आंख, नाक, कान, जीभ, चाम, मन, मस्तिष्क सब कुछ ठीक है, लेकिन छत, दो, दो कमरे का मकान नहीं है उनके लिए रहने के लिए। बेचारे एक झोपड़ी में रहते हैं, वो भी अपने आप को कोसते होंगे। कुछ दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जिसको दो वक्त की रोटियां नहीं मिलती है। हम लोग बहुत बड़े सौभाग्यशाली हैं, इसलिए दुनिया में ऐसे सौभाग्यशालियों में गिनती बहुत कम लोग हैं। सौभाग्यशाली इसलिए है क्योंकि हम लोगों को ऐसा विचार मिला और ऐसा समाज मिला और ऐसा वातावरण मिला। पैसा से आदमी सौभाग्यशाली नहीं होता है। बहुत बड़े लोग हैं पैसा, पैसे वाले लोग, लेकिन चिलमिलाते रहते हैं अपने आप में, चिढ़ते रहते हैं, बिलबिला करके मरते हैं अंत में। एक दूसरे की शिकायत, उनकी शिकायत, उनकी शिकायत, आपस में बहू बेटे का नहीं बनता है, सास बहू का नहीं बनता है, परिवार में नहीं बनता है। बड़े बड़े प्रवक्ता भी है, बड़े बड़े संत कहलाते हैं, लेकिन जीवन एकदम खोखा है। कैसे सौभाग्यशाली है, एसी कमरे में रहते हैं। हम लोगों को एक ऐसा विचार मिला और ऐसा समाज मिला कि हम लोगों को इतनी सुविधा नहीं होती हुई भी हम लोग बहुत बड़े सुविधाशाली में हैं और हमारे पास कोई सुविधाएं सुविधाओं की कमी नहीं है। गुरु KABIR कहते हैं, जाके आंगन नदियां बहे सो कस मरे प्यास। तुम्हारे आंगन में नदी बह रही है, ज्ञान की नदी बह रही है। पूरे समाज हमको सहयोग करने के लिए तैयार हैं और पूरे समाज हमको सहयोग कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए। कहाँ से कमा करके लाते हैं, इतना खाते हैं, वो पूरे समाज दे रहे हैं। पूरे समाज हमको सम्मान करते हैं, ऊंची गद्दी पर बिठाते हैं, प्रणाम करते हैं, कपड़े नहीं तो कपड़े देते हैं, यात्रा करना है तो गाड़ियां देते हैं, सब सुविधाएं देते हैं। पर भी गुरुवर KABIR कहते हैं तुम प्यासा मर रहे हो। कहीं मछली पानी में रह करके प्यासा मरता है क्या? गुरु KABIR प्रश्न करते हैं, पानी में रह करके मछली प्यासा मर रहे हैं क्या? जब संतोष नहीं रह जाता है तो हमारी इच्छाएं और तृष्णाएं बढ़ती जाती है और उस इच्छाओं और तृष्णाएं इतनी बढ़ती जाती है कि अंत में हम बिलबिलाते हैं। बस हमारे अंदर इतनी शिकायतें रहती हैं, वो ऐसे हैं, ये ऐसा है, इसने ऐसे किया, उसने ऐसे किया, और वो शिकायतें इतनी बढ़ती चली जाती है, कम नहीं होती है। गुरु KABIR बाहरी लोगों को भी शिकायत संकेत करते हैं, लोगों तुम्हारे हाथ पैर नाक कान सब ठीक है, क्यों नहीं कुछ करते हो अपने जीवन में सफलता पाने के लिए? गुरु KABIR बाहरी लोगों को भी इशारा करते हैं, क्यों दूसरे के भरोसे बैठे रहते हो, क्यों माँ बाप को कोसते रहते हो, क्यों सरकार को कोसते रहते हो कि सरकार ने हमको बेरोजगार रखा है। योग्य आदमी को कोई भी बुला लेते हैं। अगर योग्य आदमी है तो निश्चित ही पढ़ते पढ़ते पढ़ाई जीवन में, लाइफ में ही उनकी नौकरियां लग जाती है। सफलता हमारे हाथ में नहीं है, पर कोशिश करना तो हमारे हाथ में है ना। यदि हम प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं तो कुछ ना कुछ तो हमको मिलेगा।
और हमारे हाथ में हो उसको भी हम ना करें, निकम्मा बैठ जाए तो निकम्मे बैठ जाने से जो कुछ हाथ में था वो भी चला गया। निकम्मे बैठने से अच्छा है कुछ करना। लोहे का जंक लगने से अच्छा है लोहे कहीं घिस घिस करके खत्म हो जाए। लोहे की सफलता ये है। मनुष्य का जन्म लिए हैं तो हमको मेहनत करना चाहिए और हमको कोशिश करने के लिए मिला है इतन, कुछ करें हम जीवन में। नाव को पानी में उतारने के लिए, जहाज को पानी में उतारने के लिए ही बनाया जाता है, न कि बंदरगाह में खड़े करने के लिए बनाया जाता है। जीवन में काम करने के कई तरीके होते हैं, सफल होने के कई तरीके होते हैं। एक होता है हार्ड वर्क, एक होता है सॉफ्ट वर्क, एक होता है स्मार्ट वर्क। हार्ड वर्क मजदूर करते हैं, सॉफ्ट वर्क कारीगर करते हैं और स्मार्ट वर्क बुद्धिमान व्यक्ति करते हैं। काम एक है लेकिन उसको करने का तरीका अलग-अलग है। एक व्यक्ति उसी काम को 24 घंटे में करते हैं और एक व्यक्ति उसी काम को एक घंटे में करते हैं। ये बुद्धिमान लोगों की सफलता है। हम कैसे करते हैं अपने ऊपर डिपेंड करता है। जो स्मार्ट वर्क करते हैं, बुद्धिमान व्यक्ति काम करते हैं, वह काम आसानी से कर लेते हैं। सॉफ्ट वर्क कारीगर दिन भर लगे रहते हैं अपनी बुद्धि और क्षमता के हिसाब से धीरे धीरे। और हार्डवेयर का जिसको मालिक जो बता देते हैं इतना करना है उतना वो करते हैं, अपनी बुद्धि नहीं लगाते हैं। गुरु और KABIR कहते हैं हमारे पास बुद्धि भी है, तन भी, मन भी, तो क्यों ना हम समय की गति को समझे और लग जाए। जीवन बहुत बेशकीमती है और इस बेशकीमती जीवन को कुछ ही लोग समझ पाते हैं, बहुत कम लोग, बहुत कम लोग ही जीवन को समझ पाते हैं। बाकी लोग तो बस मान सम्मान को जीवन समझते हैं, पैसे को जीवन समझते हैं, परिवार को जीवन समझते हैं, अपनी प्रभुता को जीवन समझते हैं, जीवन को जीवन नहीं समझते हैं। जो व्यक्ति जीवन को समझ जाते हैं उनके पास फिर औरों के लिए टाइम नहीं रहता है, शिकायतें नहीं रहती। जीवन से शिकायत खत्म हो जाना बहुत बड़ी सफलता है। एक माली है, कुछ कर रहे थे, पेड़ लगाते थे, बुढ़ापा की अवस्था, ठंडी का समय, पेड़ लगाना, घास साफ करना, निंदाई करना, दिन भर लगे रहते थे, मस्त रहते थे। एक व्यक्ति उनको रोज देखते, वो काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। पूछते तुम क्या कर रहे हो? कहे तुमको दिखता नहीं है मैं क्या कर रहा हूं। चले गए। दूसरे दिन देखते हैं वो एक नारियल का पेड़ लगा रहे हैं।
वो व्यक्ति कहते हैं, तुम ये नारियल के पेड़ लगा रहे हो, तुमको इससे क्या मतलब है? तुम तो इस दुनिया से चले जाओगे, मर जाओगे, तुमको फल भी नहीं मिलेगा। और बुढ़ापा अवस्था अवस्था में है, व्यक्ति कहता है, मालिक कहता है, मैं मर जाऊंगा तो क्या पूरा संसार मर जाएगा? उनको उसके पीछे अपेक्षा नहीं है, चाहना नहीं है कि मैं लगा रहा हूं तो मुझे ही मिलना चाहिए। वो काम को टालते नहीं हैं, बल्कि सोचते हैं अगर मैं यह करता हूं तो आने वाले कल के लिए लोगों के लिए कुछ मिल सकता है। आलसी आदमी थर्ड क्लास का जीवन जीते हैं, ये निश्चित है। जिनको आलस्य ने घेर लिया वह आदमी थर्ड क्लास का जीवन जीते हैं। हमारी हर एक चीज में पर्सनालिटी होनी चाहिए। अच्छा अच्छा चलना, अच्छा बोलना, अच्छा खाना, अच्छा दिखना, अच्छा जीना, अच्छा सोचना, हर चीज में पर्सनालिटी होनी चाहिए। किसी ने गुरुवर KABIR के लिए कहा, जैसे हीरे के छप्पन पहल होते हैं, सभी पहल चमकदार होते हैं, वैसे ही जब हम उनके अनुयायी हैं तो हमको कम से कम दुनिया ना जाने तो हम अपने आप में संतोष तो करें, अपना उत्साह तो भरें। जीवन जीना ही सिर्फ सफलता नहीं है। जीवन जीने के लिए हम सांस लेते हैं, सांस लेना इतना ही पर्याप्त नहीं है। जीवन जीने के लिए सांस लेना इतना ही पर्याप्त नहीं है, उसके अंदर बैठा आत्मा है, उसको आत्मविश्वास जागृत करना ये भी जरूरी है। बहुत लोग हैं बस सांस ले रहे हैं, काम कर रहे हैं, जीवन जी रहे हैं, वो जीवन नहीं है, वो जीवन को घसीट रहे हैं बस। लेकिन जिन्होंने अपने अंदर वेग भरा और वेग भर करके आगे बढ़ते गए बढ़ते गए, आत्मविश्वास सफल होता गया। एक चीज और है, आत्मविश्वास कोई पेड़ का फल नहीं है हम जा करके कहीं से तोड़ ले। आत्मविश्वास को सफल बनाने के लिए हमारे जीवन का हर अंगोपांग वैसे होना चाहिए जिसमें रुकावट ना हो, जिसमें डर ना हो, जिसमें भय ना हो, जिसमें शिकायत ना हो, तब हम उस सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। तब गुरुवर KABIR के संकेत को हम समझ सकते हैं कि कर भैया बल आपनी छाड़ बिरानी आस, जाके आंगन नदिया बहे सोकस मरे प्यास। कभी भी हमको ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं यह काम नहीं कर सकता हूं, बल्कि प्रयास करना चाहिए।
और प्रयास करना चाहिए और हिम्मत और साहस और लगन और समर्पण के साथ अगर लग जाते हैं तो कोई काम बड़ी काम नहीं है इस दुनिया में। मैं सब काम कर सकता हूँ, ये विश्वास होना चाहिए। काम तो करते हैं लेकिन हमारा दिमाग, दिल दिमाग घड़ी पर रहता है। अच्छा टाइम क्या हुआ, अच्छा हो गया टाइम। जो हम टाइम देखेंगे, टाइम देखते रह जाएंगे, हम सफल नहीं हो पाएंगे। फिर टाइम को एक किनारे रखें और जिसमें लगे हैं लगन पूर्वक लगे रहे। कुछ नियम है, उसको नियम के लिए फॉलो करना पड़ता है। जैसे टाइम है अभी, जो करना है वही करेंगे। भोजन का टाइम है, घंटी लगी पर भी हम उसमें लगे हैं लगे हैं तो उसमें अवरोधक होता है, कई लोगों की समस्याएं हो जाती है, उसके हिसाब से चलना पड़ता है। समाज में रहते हैं तो समाज के नियम के अनुसार से। लेकिन यदि हमारे पास अपना टाइम है और लगे हुए हैं, कोई काम नहीं है आगे, तो हमको उसमें निरंतर लगे रहना चाहिए। और निरंतरता का फल है कि एक साधारण सा स्टूडेंट एक विश्वविद्यालय का लेक्चरर बनता है, प्रोफेसर बनता है। एक साधारण से आदमी जिसको लिखते लिखते अभ्यास करते करते कालिदास क्या बन जाते हैं, लेखक बन जाते हैं। अभ्यास करते करते एकलव्य धनुषधारी बन जाते हैं। गुरु KABIR कहते हैं, कर बहिया बला अपनी, अपने बाहुबल पर भरोसा रखो तो निश्चित ही सफलता मिल सकती है। बोलिए सदगुरुदेव की जय।